हेलो स्टूडेंट, आज हम करते हैं class 11th में आज की वर्कशीट जो समुच्चय में घात समुच्चय वाली प्रश्नावली में से आई हुई है। तो सबसे पहले देखो क्या है, घात समुच्चय की परिभाषा लिखिए। घात समुच्चय की परिभाषा क्या है? समुच्चय ए के उपसमुच्चयों के संग्रह को ए का घात समुच्चय कहते हैं। समुच्चय ए के, जैसे ए कोई समुच्चय है, इसके उपसमुच्चय के संग्रह को ए का घात समुच्चय कहते हैं। इसे पी ब्रैकेट में ए से प्रदर्शित करते हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन देखो क्या है, समुच्चय अल्फा एक का घात समुच्चय लिखिए। अब देखो क्या है, घात समुच्चय में क्या होगा, इसके जितने भी उपसमुच्चय बनते हैं उन सबके संग्रह को, इसके उपसमुच्चय कौन कौन से बनेंगे, एक तो बनेगा फाई, एक बनेगा अल्फा, इसको करली ब्रैकेट में, एक बनेगा एक और एक बनेगा अल्फा कोमा एक, और इन सबका संग्रह, इसको क्या कहेंगे, घात समुच्चय। इसको पी ए से लिख दिया, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, रिक्त समुच्चय के घात समुच्चय के सभी उपसमुच्चयों की संख्या बताइए। रिक्त समुच्चय में अवयव जो होते हैं जीरो होते हैं, तो इसके जो उपसमुच्चय बनेंगे वो बनेंगे दो की पावर जीरो मतलब एक। तो घात समुच्चय के सभी उपसमुच्चय, तो घात समुच्चय के सभी उपसमुच्चय देखो क्या होंगे, घात समुच्चय में एक ही अवयव होगा तो घात समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या हो जाएगी दो की पावर एक मतलब दो। नेक्स्ट है, समुच्चय ए बी सी के लिए समष्टि समुच्चय लिखिए। मतलब समष्टि समुच्चय ऐसा होता है, एक ऐसा समुच्चय जिसमें सभी के सभी समुच्चय आ जाएं जो दे रखे ए बी सी वाले। तो इसको यू से लिखते हैं, तो इसके अंदर क्या होगा, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। अब नेक्स्ट है, प्राकृत संख्याओं के समुच्चय व वास्तविक संख्याओं के समुच्चय के लिए सार्वत्रिक समुच्चय लिखे। तो सम्मिश्र संख्याओं का समुच्चय एक ऐसा समुच्चय जिसमें सभी आ जाते हैं। सी, सी क्या है, सम्मिश्र संख्याओं का समुच्चय। ठीक है, अब आप इस वर्कशीट को कंप्लीट कर लें।